तुरिष्टा ने सपना सुनाया बानर आया लंका जलाया हनमान जी कह प्रभु जितना बोला है सब करके काम आऊँगा मैं एक भी काम छोड़ूगा नहीं मैं रात्री में लगी अगनी मांगने सुता मिया हनमान जी मा की व्यकुलता देखे जो सोने की अंगुठी थी न हनमान जी हाथ में लेकर नहीं गये थे हाथ में नहीं पकड़े थे अरे प्रभु मुद्रिका मेली मुख मा जी मुख में था अंगुठी गिरा दिये सोना हो पीले रंका गिरा मा अगनी मांग रही थी तारों से चंद्रमा से अशोग के पत्नों से मा को लगा अगनी है देखने लगी अरे चकित चितव मुद्री पहिचानी मा पहचान गे प्रभु की मुद्रिका लेकिन सोचने लगी माया से ऐसी मुद्रिका बनाई नहीं जा सकती ये अजिय है इसको कोई जीत नहीं सकता ये मुद्रिका आई कैसे मा विश्मे भाव में आई हनमान जी उपर बैठे मा की व्याकूलता को देखके हनमान जी लगे गुणगान करने राम सिया राम सिया राम जे जे राम राम चंद्रकुन परने लागा सुनत ही माता कर दुख भागा लागे सुने स्रवन मन लाई आदे हुसे सब कथा सुनाई स्रमनामृत जेह कथा सुहाई कहे सुप्रगट होत किन भाई तब हनमन का निकट चली गायाओं फिर बैठी मन भिस मै भायाओं श्रिनमान जी लगे ऊपर से कथा सुनाने प्रारंभ से अब तक की पूरी कथा सुनाएं मा लगे दे उसकी मा का हरन हो जाए उस पुत्र का मुख देखने योग नहीं होता है मा मेरे रहते आपका हरन हो गया मा मुख गुमाय गुमाय पूछी तुम बार बार मा क्यों बोल रहे हो मैं तुम्हारी मा कैसे हो गई बोली मा मैं मुझे जांकती है आप मैं कौन हूँ अरे राम दूत मैं मा तू जान की सत्य सपत करुणा निधान की मा करुणा निधान भगवान की सोगंध लेकर कहता हूँ मैं राम जी का दूत हूँ मैं आप गोतावे जो करुणा निधान नाम है ना सीता मिया इसी नाम से राम जी को बुलाती थी